हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। अगर आप सभी भी इस बार का सीटेट अगस्त दो हज़ार तेईस देने जा रहे हैं तो ये खबर आपके लिए है और ये इतनी महत्वपूर्ण खबर है कि आपको स्टार्टिंग से लेकर अंत तक इस वीडियो को देखना होगा। आपने दस मिनट, कीमती दस मिनट निकालकर आप यहाँ पर मुझे दीजिएगा, क्योंकि कुछ ऐसे प्रश्न जो आपके मन में उठ रहे हैं उन्हीं प्रश्नों को बताने के लिए क्या बदलाव हुआ है, क्या पैटर्न में बदलाव हुआ है, प्रश्नों के पूछने के तरीके में बदलाव हुआ है, क्या नए सिलेबस के आधार पर प्रश्न इस बार पूछे जाएंगे, ऐसे ही बहुत सारे प्रश्नों के आंसर देने के लिए आज की ये वीडियो आपके लिए है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं कि हम किस किस पॉइंट्स पर इस सेशन में बात करने वाले हैं। सबसे पहला पॉइंट हमारा ये है कि क्या दो हज़ार तेईस CTET exam online exam से मुश्किल होगा, क्योंकि आपको पता है कि अभी हमारा ऑनलाइन एग्जाम हो रहा था। अगर हम पिछले दो बार की बात करें तो ऑनलाइन एग्जाम में अपने प्रश्नों के तरीके भी देखे होंगे, किस तरीके से प्रश्न पूछा गया है। और बहुत से प्रश्न ऐसे भी आए हैं जिनको समझने में हमें बहुत टाइम लगा है या फिर हमने उस प्रश्न को छोड़ दिया है। दूसरा हमारा जो पॉइंट है वो ये है कि दो हज़ार तेईस का ऑफलाइन एग्जाम दो हज़ार उन्नीस के ऑफलाइन एग्जाम से, क्योंकि हमारा जो ऑफलाइन एग्जाम हुआ था इससे पहले वो हमारा दो दो हज़ार उन्नीस में हुआ था और अब दो हज़ार तेईस में फिर से हमारा ऑफलाइन एग्जाम होने वाला है। तो इन दोनों में क्या अंतर रहेगा और ये उससे कितना अलग भी रहेगा, हम इसका मुश्किल कितना रहेगा, कठिन स्तर क्या रहेगा, उस पर भी हम इसी सेशन में बात करेंगे। तीसरा हमारा पॉइंट है एन ई पी यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अनुसार क्या इस बार सिलेबस में भी परिवर्तन होगा। जैसे हम सबको पता है कि कुछ सिलेबस सिलेबस कहिए या फिर प्रश्न का तरीका कहिए, उसमें हमारे चेंज आए हैं। तो क्या हम अगर बात करें इस बार के एग्जाम को लेकर, क्योंकि जो परिवर्तन है तो पूरी तरीके से अगर हम देखें इसी एग्जाम में हमारी हर चीज़ को यहाँ पर लागू किया जाने वाला है, तो इस बार के सिलेबस में क्या परिवर्तन होगा। और आखिरी पॉइंट की आपकी Teaching Wallah की टीम यानी कि आपका Teaching Wallah इस बार के एग्जाम को पास करने में आपकी किस तरीके से हेल्प करेगा और आप किस तरीके से हमारी सहायता लेकर, Teaching Wallah की सहायता लेकर आप अपने इस एग्ज़ाम को पहली ही बार में, जो बच्चे पहली बार एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, पास कर सकते हैं, या दूसरी बार, या कुछ ऐसे होंगे जो उनको अपना स्कोर अच्छा करना होगा। ऑनलाइन में किसी का स्कोर अगर ख़राब हो गया हो तो वो अपने स्कोर को अच्छा कर, करेंगे तो उसमें हमारी टीम आपकी कैसे हेल्प करेगी, हम इसके बारे में भी यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले सबसे पहला और महत्वपूर्ण पॉइंट है कि क्या दो हज़ार तेईस CTET exam online exam से मुश्किल होगा, और यहाँ पर जो हमारा उत्तर होगा वो होगा हाँ। ऐसा क्यों भाई, हम इसमें हाँ में क्यों जा रहे हैं, उसका एक कारण है। अगर हम देखें यहाँ पर प्रश्न के पूछने के तरीके को, क्योंकि आपके पास में बहुत सारे सेट आए थे उन सेट में कुछ सेट ऐसे थे जो आपको आसान लगे, कुछ सेट ऐसे थे जो आपको बहुत ज़्यादा मुश्किल लगे। जहां आपको मुश्किल लग रहा था तो वहीं हम बात करते हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी की। अगर हम दो हज़ार बीस के बाद की बात करें तो प्रश्नों को पूरी तरीके से चेंज कर दिया गया था, उनके तरीकों को चेंज कर दिया गया था। लेकिन अभी घबराइएगा नहीं, अभी आगे मुझे आपको और भी इंफॉर्मेशन देनी है, तो आप परेशान मत होइए। मैं आपको सभी जानकारियों के साथ में और एक सही तरीके से कैसे अपने स्कोर को भी हम बनाकर रखें, हम पहली बार में अपने एग्जाम को भी पास कर लें, उन सभी पॉइंट्स पर हम यहाँ पर बात करेंगे। तो मैं आपको फिर से कहूँ कि यहाँ पर जो हमारा ऑनलाइन एग्जाम जो हुआ था उससे मुश्किल इस बार का हमारा एग्जाम रहने वाला है, जैसे कि संभावना है निन्यानवे परसेंट। कारण क्या है? एक तो स्टूडेंट्स आपको पता है कि काफ़ी बच्चे इस वाले एग्ज़ाम में हमारे बैठने वाले हैं। आपको ये भी पता होगा कि बहुत से हमारे ऐसे एग्ज़ाम भी आने वाले हैं जिनमें ये कहा गया है कि जो इस सीटेट में बैठ रहा है वो वहाँ पर भी अप्लाई कर सकता है, बशर्ते उसका रिजल्ट उस टाइम तक आ जाए। फिर हमारी नई एजुकेशन पॉलिसी जो है वो भी आपने देखा होगा कि कहीं ना कहीं आपने देखा होगा पूरी तरीके से वो लागू हो चुकी है। अगर एक दो जगह की बात को हम छोड़ दें तो बाकी जगह उसको लागू कर दिया गया है और उसी के आधार पर हमारी चीज़ें भी होने लगी है। अब पॉइंट नंबर दो की बात करते हैं। दो हज़ार तेईस का ऑफलाइन एग्ज़ाम दो हज़ार उन्नीस के ऑफलाइन एग्ज़ाम से कितना अलग होगा, और यहाँ पर मेरा जो आंसर होगा वो होगा नब्बे परसेंट। मैंने नब्बे परसेंट क्यों कहा? दस परसेंट क्योंकि जो तरीका होता है, जैसे हमारे तीस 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 प्रश्न आते हैं वो वही रहने वाले हैं, वही एक सौ पचास प्रश्न जो हमारे पूछे जाते हैं वो आपका वही रहेगा, वही तीस तीस करके पांच सब्जेक्ट में हमारा हमारा वो उसमें बटा हुआ होगा, उसमें पैटर्न में कोई बदलाव नहीं है। अब बदलाव क्या है, किस तरीके से हमने यहीं पर हम बार बार न्यू एजुकेशन पॉलिसी की बात यहाँ पर कर रहे हैं, तो इससे पहले अगर हम दो हज़ार उन्नीस की बात करते हैं तब तक ये लागू नहीं हुई थी, इसकी कोई चर्चा भी नहीं थी। दो हज़ार बीस के बाद से इसको लागू करना थोड़ा थोड़ा शुरू किया था और आगे जाकर ये पूर्ण रूप से आपकी लागू भी हो गई है। प्रश्नों के तरीके में भी बदलाव होगा। इवन अगर मैं ये कहूँ कि आपका जो लेवल होगा, प्रश्न का लेवल होगा, चाहे वो मैं हिंदी की बात करूं, इंग्लिश की बात करूं, मैं सी डी पी की बात करूं, ई वी एस की बात करूं, एस एस टी की बात करूं, साइंस की बात करें, मैथ्स की बात कर लीजिए, आप किसी भी सब्जेक्ट की बात कर लीजिए, आपका जो लेवल होगा वो बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ आएगा। और अगर हम रेशो की बात करते हैं, जैसे कोई भी अगर पेपर हमारा सेट होता है, हम किसी रेशो की बात करते हैं तो रेशो हमारा ज़्यादातर ये रहता है फोर्टी सिक्सटी, यानी कि फोर्टी परसेंट हमारा आसान कह लीजिए, या आप कह लीजिए ऐसे प्रश्न जिनको हम थोड़ा समझ सकते हैं या ज़्यादा से ज़्यादा हम उनके साथ में जुड़ सकते हैं। और इस बार का जो सिक्सटी परसेंट रहेगा ये कठिन में रहेगा। जी।
जिसको समझने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता होगी। और मेहनत किस तरीके की करनी होगी, अब क्योंकि अगर हम बात कर लेते हैं अपने एग्ज़ाम की, तो अगस्त में तो हमारा एग्ज़ाम ही है, तो मैं अगर टाइम मानूँ तो सिर्फ पंद्रह अगस्त तक का हम टाइम मान लेते हैं अपना कि पंद्रह अगस्त तक हमें हर चीज़ को अपनी समाप्त कर लेना है, पूरी तैयारी को हमें कंप्लीट कर लेना है, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट क्यों ना हो, चाहे सी डी पी है, हिंदी है, मैथ्स है, कोई भी है, या प्रश्न का तरीका है या उसको समझने का तरीका है, हर चीज़ को हम अपने पूरी तरीके से कंप्लीट करके चलें। तो इतने टाइम के लिए अगर हम इसको यहाँ पर देखें तो सिक्सटी परसेंट का जो हमारा कठिन पोर्शन होता है उसको हमें कवर करना है, लेकिन हार्ड वर्क के साथ में स्मार्ट वर्क के जरिए। अब वो स्मार्ट वर्क कैसे करना है उस पर भी अभी हम यहाँ पर बात करेंगे। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है कि नब्बे परसेंट ये आपका इससे अलग भी होगा और वो स्तर तो पूरा इससे मुश्किल होगा। मतलब दो हज़ार उन्नीस के अगर मैं स्तर की बात करूँ वो आसान स्तर मैं कहूँगी, बहुत ज़्यादा आसान कहूँगी जो दो हज़ार तेईस में आने वाला है उसके मुकाबले। तो आपको पूरी तरीके से तैयार होकर जाना है। आप ये मत समझिएगा कि आपको डराया जा रहा है, नहीं, ये डराने वाली बात नहीं होती, लेकिन हमें सच को स्वीकार करके ही चलना है। हमें ये नहीं समझना है कि दो हज़ार उन्नीस का पेपर उठा लेंगे जी, ऑफलाइन में हमारा पेपर हुआ था उसके आधार पर हम इसको कर लेंगे। तब से बहुत सारी चीज़ें हमारी बदल चुकी है, चेंज हो चुके हैं, बार बार आपको बताया जा रहा है, बहुत से अलग अलग टीचर्स भी आपको समझा चुके हैं कि चीज़ें हमारी बदल रही हैं, तो उस चीज़ को स्वीकार भी करना है और हमें कंसेप्ट को क्लियर करते हुए, सिर्फ अगर मैं ये कहूँ ना कि सिर्फ प्रैक्टिस प्रैक्टिस नहीं, उसके साथ में कंसेप्ट को भी क्लियर करते हुए ही हमें चलना होगा, तभी हम इस सिक्सटी परसेंट वाला जो हमारा पोर्शन है इसको हम कवर कर पाएंगे। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा कि अगर यहाँ तक जाना है आपको तो इसको भी हमें लेकर चलना होगा। मैं एक बात और आपको कह दूँ, जैसे आप सबको पता है सीटेट अब लाइफ टाइम के लिए हो गया है, तो चेंज जो है वो प्रकृति का नियम है। तो अगर कल ऐसा चेंज हो जाए कि जो सीटेट है हमारा, इसमें आपके कितने मार्क्स आए हैं उसका भी अगर कहीं वेटेज देखने के लिए मिल जाए तो उसको भी आप अन्यथा मत लीजिएगा, कुछ भी हो सकता है, किसी भी तरीके के चेंजेस आपके हो सकते हैं। आपको पता ही है, अगर हम डी एस एस बी की बात करते हैं तो आप अगर अदर स्टेट से वहाँ पर जाते हो तो आप सामान्य में यानी कि नब्बे परसेंट नब्बे मार्क्स पर आपके नब्बे नंबर आने आवश्यक होते हैं। क्यों, चाहे आप एस सी में हो, चाहे आप ओ बी सी में हो, चाहे आप जनरल में हो, क्योंकि आप वहाँ पर इसी कैटेगरी में आते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पर हमें फोकस करके चलना है। ये नहीं सोचना है कि टिक लगा कर आ जाएंगे, निगेटिव मार्किंग तो होती ही नहीं है, कोई नहीं हम पास हो जाएंगे। तो इस चीज़ को भी अपने दिमाग से हमें निकाल कर चलना होगा।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पर नंबर तीन की। एन ई पी के अनुसार क्या इस बार सिलेबस में भी परिवर्तन होगा? अब इसमें हमारा जो उत्तर होना चाहिए और जो हमारा उत्तर होगा वो हमारा होगा सिलेबस के परिवर्तन में नहीं, सिलेबस का जो सिलेबस है उसमें बदलाव तो नहीं होगा, सिलेबस तो हमारा वही रहने वाला है, लेकिन बदलाव कहाँ होगा? बदलाव होगा प्रश्न के तरीके में, प्रश्न का पूछा जाना। जे देखो, जब हम किसी भी प्रश्न को पूछते हैं तो उसमें क्या होता है, प्रश्न का पूछा जाना में आपका बदलाव निश्चित है, यहाँ आपका बदलाव हो जाएगा और तरीका जो होगा वो थोड़ा सा उच्च स्तर का होगा। चाहे हम प्राथमिक की बात करें, चाहे हम चाहे तो हम माध्यमिक की बात करें, उच्च माध्यमिक की बात करें, दोनों में हमारा जो तरीका होने वाला है वो थोड़ा सा बढ़ने वाला है। तो आपका जो लेवल है, लेवल बढ़ेगा, लेकिन सिलेबस में बदलाव आपका नहीं होगा। अगर आपको ये कहीं से भी पता चले कि सिलेबस बदल गया है, सिलेबस नहीं बदला है, वो वही है, प्रश्नों के पूछने के तरीकों में बदलाव हुआ है। अब बात करते हैं हम यहाँ पर सबसे लास्ट और एक महत्वपूर्ण पॉइंट्स के लिए। ये बात तो निश्चित है कि पेपर का लेवल बदल गया है, ये बात निश्चित है कि हमारा जो प्रश्न के तरीके थे वो चीज़ें भी हमारी चेंज हो चुकी हैं। पहली चीज़ें सिर्फ पाँच परसेंट आने लगी हैं, उससे ज़्यादा नहीं आती है। जो इसका आ, कठिन स्तर है वो बढ़ा दिया गया है। और अब बात आती है कि आखिर अब हम इसके साथ में अपनी तैयारी को कैसे करें। तो Teaching Wallah इसके साथ आपको पूरी तैयारी के साथ आपके साथ में खड़ा हुआ है। आपके सभी टीचर्स अपनी पूरी मेहनत लगा देंगे, अपनी पूरे जी जान लगा देंगे, लेकिन आपको भी अपने आप को पूरी तरीके से झोंक देना होगा अब के एग्ज़ाम की तैयारी में, यानी कि अगस्त दो हज़ार तेईस के सीटेट एग्ज़ाम की तैयारी में आपको भी अपने आप को पूरी तरीके से झोंक देना होगा। एक बात हमेशा याद रखिएगा, अगर हम बात करें ना हंड्रेड परसेंट तैयारी की, तो ये जो हंड्रेड परसेंट तैयारी होती है इसमें जो शिक्षक होता है, शिक्षक की तैयारी होती है आपकी नाइन्टी परसेंट और टेन परसेंट जो तैयारी होती है वो होती है छात्र की। आपको लगेगा कि मैम छात्र की सिर्फ टेन ही होती है और शिक्षक की नाइन्टी होती है। उसके पीछे का रीज़न ये है कि जो जो आपको टीचर सिखाते हैं, अब से नहीं, बहुत पहले से जो आपको शिक्षक सिखाते हुए आ रहे हैं, आपने वही सब चीज़ें सीखी, तो वो सब नाइन्टी परसेंट में आ जाता है। अब आपका रोल जो टेन परसेंट में आता है वो कहाँ आता है? पहली चीज़, आपकी लगन, आपके अंदर की लगन वो इस टेन परसेंट में आएगी। आपकी जो वो मेहनत है जो आप दिन रात एक करके करेंगे वो आपकी इस टेन परसेंट के अंतर्गत आएगी। दूसरा, आपके अंदर का जो जज्बा है कि मुझे इस बार अपने एग्ज़ाम को पास करना है वो आएगा। और चौथा कि मुझे हर क्लास को अटेंड करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। मेरे पास में अगस्त तक का टाइम है, मेरे पास वही एक डेढ़ महीना बचा हुआ है, अब मुझे इसकी तैयारी कैसे करनी है, उस पूरी तरीके से अपने आप को झोंक देना, वो आपका टेन परसेंट है। इस नाइन्टी परसेंट में वही आता है जो आप सब पढ़ चुके हैं किसी शिक्षक के द्वारा, किसी पुस्तक के द्वारा, वो सब आपका नाइन्टी में आता है। लेकिन जब तक ये टेन परसेंट काम नहीं करेगा, ये नाइन्टी परसेंट आपका फेल है। इसको पास करने में इसकी सबसे मुख्य भूमिका वहाँ पर होती है। तो इसको इसीलिए मैं कहती हूँ कि आपका जो टेन परसेंट है इसमें एक परसेंट की भी कमी नहीं होनी चाहिए। ये आपकी जीत को सुनिश्चित करने का काम करता है। और इसी के लिए आपको जो हमारा जो अभी यहाँ पर श्रम टू पॉइंट ओ जो बैच है, एक प्रैक्टिस बैच, नाम प्रैक्टिस बैच है, लेकिन जहां पर जैसे मैंने आपको कहा है ना, थ्योरी की ज़रूरत होती है, हर सब्जेक्ट में अपनी एक थ्योरी होती है। जब तक आप उस थ्योरी के साथ में नहीं जुड़ते हैं तो आप एक प्रैक्टिस भी नहीं कर सकते। बहुत बार हम प्रैक्टिस अपनी कर लेते हैं इधर से उधर से, बहुत सारे क्वेश्चंस हमें मिल जाते हैं, क्वेश्चन बैंक्स हमें मिल जाते हैं, लेकिन अगर उस वही क्वेश्चन अगर आपको समझ में ना आए तो मतलब आपको तब भी आपको ज़रूरत पड़े कि बुक में से आप, आपने एक फ़ोटो क्लिक की, उसे एक टीचर के पास में भेजोगे, इसका एक सही उत्तर बता दीजिए। शिक्षक क्या करेंगे उस समय पर, टीचर क्या करेंगे, आपको सही आंसर बता सकते हैं, लेकिन ये आंसर सही क्यों है ये नहीं बता सकते हैं, क्योंकि वो आपको सिर्फ उस मैसेज में उन्होंने उत्तर दिया। उसमें चाहे मैं भी हूँ, अगर आप मेरे पास में भेजेंगे मैं भी आपको बताऊंगी कि बेटा इसका आंसर ए है, बी है, सी है या डी है। लेकिन अगर वही वाला प्रश्न थोड़ा सा घुमा कर आ जाए, अब आप कैसे पहचान पाओगे? अब मैंने तो आपको दूसरे तरीके से उसका आंसर दिया। ज़रूरी है, पैडागोजी में ये कहावत है कि अगर उसकी शब्दावली बदल दे तो प्रश्न का उत्तर बदल जाता है। तो आपको उसको पूरी तरीके से समझना ज़रूरी है और उसी के लिए एक बेहतर तैयारी ज़रूरी है। और उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपका ये श्रम टू पॉइंट ओ हम यहाँ पर लेकर आए हैं, जिसकी जो रेट है यानी कि जिसकी जो प्राइस है वो है चार सौ निन्यानवे रुपये। लेकिन आपका एक क्वेश्चन भी रहता है कि जिनके पास में महापैक है क्या उनको मिलेगा? तो बेफिक्र रहिए, जिनके पास में महापैक होगा उनको ये ऑलरेडी मिल चुका होगा, ठीक है।
तो इसकी क्लासेस आपकी शुरू होने वाली है बहुत जल्द। जिन बच्चों को लगता है कि मुझे बेहतर तैयारी करनी है और पॉइंट टू पॉइंट तैयारी करनी है, हर चीज़ को बेहतर तरीके से सीखना है, क्योंकि आपके जितने भी शिक्षक यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं वो सभी अपने आप में अपने अपने विषय के धुरंधर है। तो आपकी सभी डाउट्स को क्लियर करने के लिए हम सभी आ रहे हैं श्रम टू पॉइंट ओ में, तो आप भी हमसे वहीं पर मिलिएगा। अब अगली इन्फॉर्मेशन तक हम मिलेंगे, तो आप भी आप सब हमें वहीं पर मिलिएगा। अब अगली इन्फॉर्मेशन पर हम फिर से मिलेंगे किस तो फिर से मिलेंगे हम किसी एक और नई सूचना के साथ में। तब तक के लिए बाय स्टूडेंट्स, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद।